तो आल फ्यू इन मैं यूटूब चैनल एवलूशन पॉइंट तो इन वर प्रिविएस वीडियो वी हैब अलड़ी डिसकस्ट अबाओट सम् इंपॉर्टेंट थेयरी आफ एवलूशन और गेनिक एवलूशन जिसमें हमने यह लैमाग थेयरी और सपोर्टर साफ लैमाग थेयरी के बारे में पड़ा है इसको आप मेरे चैनल पर जाके कि द और फिर उनी के साथ साथ मिन्स उनके ओरेजिन के साथ साथ ही उनका कैसे उनका एवलूशन हुआ है इन सारी बातों को हम लोग कंटिन्यू करेंगे तो प्लीज वीडियो के अंतक बने रहें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो हमारी साथ जिसको थेयरी आफ नेचुरल सेलेक्शन भी कहा गया है विच इस आलसो कॉल्ड थेयरी आफ थेयरी आफ नेचुरल सेलेक्शन सांटिस्ट अल्फ्रेड रसेल वैलेस जिन्होंने वैलेस चार्ट भी दिया है अब बिसिकली कांटिन्यू जब हम लोग टॉपिक स्टडी करेंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे वैलेस के थूई वैलेस चार्ट दिया गया था जो की एवलेशन में एक इमपोर्टेंट रोल प्ले करता है ये जो है intelligent Malthus के एक लेक से प्रभावित थे जिन्होंने population के उपर अपना लेक दिया था और उन्हें बदि के उपर या population के उपर अपना लेक लिखा था इससे related थे अलफोड जो वैलेस थे वैलेस ये प्रभावित थे और उन्होंने अपनी theories भी दी थी सेम जो चीजे डार्विन की थ्रू डिसकस की गई थी उसी पर इनका भी कॉंसेप्ट था because he was also believed in the evolution and evolution कैसे हुआ तो इनको भी पहले ऐसा लगता था कि evolution जो हुआ है वो किसी ने किसी factor के वरे से कोई नों के ऐसा environmental factor हो या फिर हम जीन का है या DNA का है उनके responsibilities रही है और उसमें important role लहा है जिसके वरे से evolution हुआ है तो बात हम लोग करते हैं Charles Darwin की तो जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि Russell Wallace और Darwin की जो thinking थी वो सेम थी important हम लोग Charles Darwin की बात करते हैं यहां पर क्योंकि यह ज्यादा importance रखते हैं basically यहां पर Darwin जिनका टाइम पिरिएड रहा है तो इनका जन्म हुआ था 12 फरवरी 1909 में सुरुसबरी एक जगह थी जो कि इंग्लैंड में है वहां पर इनका जन्म हुआ था इन्होंने एडिन बरो में चिकित्सा सास्द्रानी medical science की study की और क्योंकि काफी अच्छे यह student थे अपने समय के तो यह related थे medical science से पहले सही इनको living things में पहले से इनको interest था इन सारी चीजों में और इन्होंने अपना graduation complete किया था Cambridge University से Cambridge से graduation complete करने के बाद यह जो हैं करीब 1931 के करीब 21 साल की उम्र में इन्हें एक ship दिया गया था world survey की लिए world tour के लिए इनको एक ship provide की गई थी British सरकार के दौरा जिस पे इन्होंने survey किया था और उषीप का जो है नाम विगल था HMS विगल उषीप का नाम था जिस ship से इन्होंने world survey किया और world survey के बाद एप्रॉक्स 1885 में इन्होंने theory of natural selection जिसे Darwin's theory या फिर theory of natural selection या फिर darwinism के नाम से जाना गाता है यह important theory थी जिसमें इन्होंने कुछ important points discuss किये थे important बाते इन्होंने बताई थी उस theory से related जो है तो basically हम उसी की बात करेंगे कि वो क्या important points थे और क्या बाते इनके थुरू बताएगे थे so let's start with that particular points so the first point of the theory of natural selection जो कि first point था इनका वो था enormous fertility इसका मतलब होता है कि किसी भी organism के अंदर संतान उत्पन करने की ज़्यादा से ज़्यादा छमता होती है से ज़्यादा से ज़्यादा capacity होती है इस हिसाब से जो है तो इन्होंने यह point दिया था जिसमें माल्थस के कुछ concept जो population से related था माल्थस scientist का जो लेग था जो कि population से related था उसमें से कुछ बाते इनके थुरू ली गई थी जिसमें यह का गया था कि जो तर सोते हैं ओस्तर जो की आपका एक मुलसकंज होता है वह एस्टर जो होते हैं लगभग फ्राक्स जो है वो 10 लाक एग्ग जो है वो प्रोड्यूस करते हैं बनियर सो 10 लाक एक पर यह पीन्स हर लीविंग के पास इन्होंने इनके एक्टार्डिंग इस तरह से और अगर हम लोग बाकी दूसरे जानवरों के देख लें तो टोटल जो है एक एलिफैंट जो होता है जो होता है वो टोटल थर्टी से नांटी एर्स के एज में टोटल एंडिविज्वल्स प्रोड्यूस करने की कैपसिटी रखता है ऐसे हम लोग डॉक्स की बात करते है तो उनका जितना भी लाइफ स्पैन होता है उस लाइफ स्पैन में मैक्सिमम इंडिविज्वल्स करने की क इन्होंने बस इतना ही कहा था कि किसी भी ओर्गनिजम के पास maximum individuals प्रोड्यूस करने के capacity होती है and this is the first point what is the second point second point था इनका constant population constant population एक चीज यहां पर अभी हमने देखा कि इतना जो सब के अंदर हम लोग देख रहे हैं कि इतने ऐसी इसी मास्कीटोज हैं इसेक्ट हैं धेर सारे एक्ष्प्रोड्यूस करते हैं फिर भी चाहें हम स्नैक की बात करें या फिर हम लोग वेस्टर्स की बात ले लें अगर वेस्टर्स के यह 10 लाक्स एक्स जो हैं वो सब के सब अगर बेबी में उसके बच्चों में convert हो जाए या उसके individual में convert हो जाए तो इतने वेस्टर हो सकते हैं कि जितने ocean से वो वेस्टर से पढ़ जाए इन मिन्स वो पूरा वेस्टर ही फैल जाए वहाँ पर लेकिन ऐसा नहीं होता है इन्हें second point दिया था constant population का concept जिनने कहा था कि इतने fertility के इतने organism के produce होने के बावजूद सभी का जो population है वो क्या है constant है means normal population है means किसी भी population से हमें कोई खास दिक्कत नहीं है यह इनका second point था जो यही बताता है कि इतने productivity के बावजूद इतने fertility के बावजूद सभी का जो population है वो क्या है नॉर्मल है थर्ड पॉइंट इनका था इस ट्रगल फॉर एक्जिस्टेंस ट्रगल फॉर एक्जिस्टेंस ट्रगल फॉर एक्जिस्टेंस यह जो कि most important point था इस थेरी का और इन्होंने कहा था कि कोई भी organism जो होता है वो अपने ऐक्जिस्टेंस के लिए अपने survival के लिए हमेशा क्या करता है इस ट्रगल करता है और this point is called struggle for existence कोई भी जैसे कि यह struggle क्यूं होते है वो struggle क्यूं करता है किसके साथ करेगा तो struggle करता है वो food के लिए shelter के लिए and for reproduction also कोई भी living होता है वो food, shelter or reproduction के लिए क्या करता है struggle करता है यह जो struggle होता है वो 3 तरीके के हो सकता है basically struggle जो है वो 3 तरीके के हो सकते है एक तो intra specific स्पेसिफिक, सेकेंड इंटर स्पेसिफिक, एंड थर्ड वन इस, इन्वार्मेंटल, मिन्स जो भी वो स्ट्रगल करता है, स्ट्रगल में उसके स्ट्रगल हो रहे हैं, हमने देखा, जन्वार्म इस, रहने की जगह के लिए, रिपरड़क्शन के लिए, और उसके फूट के लिए, तो ये स्ट्रगल तीन तरह के हैं, इंटर स्पेसिफिक क्या है, जब सेम कानड ऑफिस्पिसीज के बीच, सेम स्पिसीज के बीच कोई स्ट्रगल हो, जैसें अगर इम लोग बा पानी के लिए या रिपोड़क्शन करने के लिए अक्सर वो लड़यां करते हैं तो इस kind of struggle जो है वो जिसमें की same kind of species के बीच हो रहा है उसको हम लोग क्या कहते हैं इंट्रा इसपेसफिक इसका मतलब होता है different species के बीच तो different species में यह कहा गया कि क्या होता है कभी कभी जो species होती है वो अलग-अलग species के साथ स्ट्रगल करती हैं सेम चीजों के लिए वूट के लिए और शेल्टर के लिए और रिप्रडक्षन के लिए तो यह उनका जो है नेक्स्ट उसका जो स्ट्रगल फार एंशिस्टेंस कह नेक्स्ट जो पॉयंट था उसके बादध हुरा environmental, environmental means अक्सर हम लोग देखते हैं कि environmental conditions जब change होती हैं तो change होने के वर्या से हमें बहुत सारी problems का सामना करना पड़ता है, जिसमें कि क्या होता है हम लोग particularly environmental condition के against अपने आपको adopt करते हैं आप फिर struggle करते हैं existence के लिए हम survive कर पाएं और struggle complete हो पाए हमारा तो हमारा existence जो है वो खतम हो जाता है, so that is the third point of theory of natural selection, तो इस theory का जो next point था, वो था variations and inheritance तो हम लोग ये जाने के कोशिस करते हैं inheritance जैसा कि आप genetics में आपने पढ़ा होगा कि characters जो होते हैं जब वो generation to generation, like हम लोग कह रहा है ये P1 है और P1 से F1 आएगी F1 से F2 आएगा, तो हम लोग जानते हैं कि जो हमारा genetic material होता है, जो DNA होता है वो characters को क्या करता है, transfer करता है generation to generation, so this is called inheritance, variation क्या है, variation होता है, difference between the individuals, basically difference between the individuals किसी भी संतान के बीच में, चाहे वो twins ही क्यों ना हो हम लोग अकसर देखते हैं कि कोई twins भी अगर है तो उनके बीच में भी difference होता है, individuals के बीच में अगर दो identical twins अगर है identical twins का मतलब just the same तो identical twins में भी कुछ नकुछ हो सकता है उनके body structures, physical appearance अगर same है, फिर भी उनका जो हो सकता है, उनका जो nature हो उनका जो behavior हो वो क्या हो एक दूसरे से difference हो तो इस वज़े से ये जो variations होते हैं दो individuals के बीच में जो variation होते हैं वो हमेशा inherited होते है इसे variation जो होता है, वो inherited होता है और ये भी कही न कहीं बहुत बड़ी responsibility रखता है according to Darwin की वो नई species का क्या करें, फार्मेशन करें जो next point था, which is the most important point जो कहा गया था survival survival of the fittest survival of the fittest में ये कहा गया था कि अगर struggle में जैसा कि हमने बोला कि अगर struggle में कोई organism जो होता है वो अगर बच जाता है तो वो क्या होता है, fit माना जाता है और वहीं केवल survive करता है जैसे हम माल लेते हैं कि दो species हैं type A and type B दोनों के बीच में food को लेकर के shelter को लेकर के and reproduction को लेकर के अगर struggle हो रहा है दोनों के बीच में fight हो रही है तो food को लेकर के जो भी fight में वो जीतेगा, वो food को obtain करेगा और ज्यादा ज्यादा food लेगा तो ज्यादा strong होगा और वहीं फिर क्या कर पाएगा survive कर पाएगा, so this is the next point जिसको ये कहा गया था, survival of the fittest and next, another next point of the theory is next theory थी natural selection क्योंकि इस theory का नाम भी natural selection ही है इसमें हम लोग एक environmental adaptations की हम लोग basically बात करते हैं तो यही most important point यही है adaptations जिनके हम लोग बात करते हैं natural selection means की अगर कोई भी individual जो की fit हो गया survive करने के लिए natural conditions जब भी change हो जती है अगर वो अपने आपको adopt कर लेता है जैसे हम लोग बात कर रहे हैं कोई winter condition और summer condition में कोई type A और type B species हैं अगर winter condition में यह दोनों species अपने आपको adopt कर लेती हैं दोनों में से कोई एक adopt कर पाता है means कि उतने cold condition में extreme cold condition में survive करने के लिए अगर वो अपने characters को बदल लेते हैं जैसे कि उनके hairs large हो जाते हैं और उनमें ज़्यादा fat हो जाता है तो वो उस condition में survive कर जाएंगे तो इसको क्या कहा जाता है environment adaptation जो की natural selection का एक process होता है कि जो adopt कर गया आपने आपको उसका natural selection हो जाएगा means वही species बचेगी जैसे इन्होंने जिराफ का example जो की most common example लिया गया था इसमें जिराफ का example दिया गया है जिसमें ये कहा गया था कि जिराफ जो है according to Darwin इन्होंने कहा था कि जिराफ जो है वो दो तरके थे एक छोटे गर्दन और छोटे पैरवाले और बड़ी गर्दन और बड़ी पैरवाले तो ये दोनों जो जिराफ थे जब भी environmental condition change हुआ और जब environmental condition change होने के वरे से जो grasses थी वो जब damage हो गए तो उनको totally जो है वो depend होना पड़ा trees के उपर तो जब वो trees के उपर उनको depend होना पड़ा तो अपने food को अप्टेन करने के लिए जिसके पास capability देखिए कि जिसकी neck और four limbs जो है वो ज़्यादा लंबे थे ज़्यादा long थे length ज़्यादा थे उसकी अगर गर्दन की और उनके अगले bear की तो वो तो treat से पत्तों को खा करके और बाकी चीजों को खा करके survive कर गए मिंस उनका natural selection जो हो गया वो perfect हो गया क्योंकि उनके अंदर क्या देखी गई एडाप्टेशन देखी गए तो वही जिराफ रह गए आज के समय में जिन्दा जो डार्विन के according यानि डार्विन थेरी यही कहती तो बैसिकली एडाप्टेशन जो है क्या है कि कि किसी भी environmental situation के अगेंस अगर हम अपनी character को चेंज कर लेते हैं या तो वह character हमारे body का change हो जाता है and this is called adaptation और जिसके character change हो गए उसी का क्या होगा natural selection होगा बाकी जो होते हैं वह select नहीं किया जाएंगे means वह क्या हो जाएंगे मर जाएंगे and the last one is which is the another important point of the theory of natural selection जिसको कहा गया origin of new species यह कहा गया कि इन सारे points के वज़े से यानि इन सभी factors के वज़े से अगर कोई living जो है कोई living अगर survive कर गया तो वो जो living है उसके characters इतनी change हो जाते है उसमें इतना genetic change हो जाता है कि उसके characters के change होने पर वो new species की तरह behave करता है और इस तरह से उन्होंने बताया कि species जो है different kinds of species जो है different time period में और अलग लग जगों पर different species का origination हुआ और इस तरह से जो है उन्होंने अपने बात को प्रूफ किया अलग अलग example ले करके अलग अलग उन्होंने कई सारे birds के example लिये थ तो इस तरह से यह जो है आपकी पूरी theory जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा I hope कि आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो के बारे में आपकी कोई भी राय हो कोई भी बात तो आप please comment में जरूर बताएं और thank you for the watching please like share and subscribe my channel for more videos